हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल CreateWealthWithAbhi के साथ। तो फ्रेंड आज संडे है और जैसा कि हम हमेशा संडे को एक वीडियो लेके आते हैं, ठीक आज उसी तरीके से संडे को आज हम देखेंगे। बहुत कुछ हमें इस वीडियो में सीखने को मिलेगा कि Nifty क्या सपोर्ट ले रहा है और कहाँ पे अभी किस फ्लाई जोन में उड़ रहा है और यूक्रेन और रसिया के जो भी उनके बीच वॉर चल रहा है उसका क्या इम्पैक्ट होगा नेक्स्ट वीक। तो बहुत सारी चीज़ें हमें सीखने को मिली, तो बने रहिए इस वीडियो में। तो आइए सबसे पहले एक बार हम Nifty पे, जैसे कि हम पहले भी Nifty पे एक नज़र डाले थे, आज भी हम Nifty पे एक नज़र डालेंगे। तो अभी आप देखोगे तो एक Nifty का जो लो था, ये ये वाला, ये ये आपको दिख रहा है ना, ये लो, ये ठीक है, इस लो को ब्रेक करके ये यहां तक आया, ये यहां तक आया। अब मैं सोच रहा था फ्राइडे को कि ये यहाँ भी आ जाए और इस लेवल को टच करके और ऊपर की तरफ एक बार बाउंस बैक कर दें। और बहुत इंपॉर्टेंट था कि ये पंद्रह हज़ार सॉरी सोलह हज़ार पाँच सौ की लेवल पे क्लोजिंग दे, बट जो तेजी थी फेक था और फिर से वो आके नीचे की तरफ ही क्लोजिंग दिया। तो ये चीज़ थी। तो अभी जो जिस ये फ्लाई जोन में बना हुआ है, ऊपर और नीचे जो सपोर्ट है, बीच में जो लटका हुआ है, ये हो सकता है कि एक बार को जो ज़्यादा चांसेस दिख रहे हैं वो सोलह हज़ार के लेवल, पंद्रह हज़ार नौ सौ के लेवल आते हुए दिख रहे हैं। बट थोड़ा सा हमें यहाँ पे प्रिकॉशन लेना है कि आंख बंद करके यहाँ पे शॉर्ट्स नहीं करना है, क्योंकि ऑलरेडी Nifty इतना करेक्ट हो चुकी है। देखिए ये कोई नहीं बता सकता कि कहाँ से ये बाउंस कब इसका बॉटम बन जाएगा, तो इसलिए प्लीज़ इस चीज़ को किसी के कहने पे मत आप पड़िएगा। बहुत ही इसमें अपना दिमाग यूज करिए कि ऑलरेडी Nifty आप अगर देखोगे, आप अगर अभी यहाँ पे अगर आप देखते हो तो ये लगभग fifteen percent, fifteen percent Nifty down है अपने हाई से। तो इसलिए इस चीज़ को ध्यान में रख के चलो कि फिफ्टीन परसेंट Nifty लो होने का मतलब, मतलब वही दस का रेंज चलता है। तो ऑलरेडी इतना करेक्टेड हो चुका है, इसलिए थोड़ा सा इस पे ध्यान रखिए। देखिए नीचे तक आता है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर आप आंख बंद करके पुट ले लेते हो, आ, सेल कर देते हो, तो ये चीज़ें मतलब पुट को सेल कर देते हो तो ये चीज़ें आपके लिए थोड़ा सा नुकसानदेह हो सकती है। या तो आप जैसे कि हम स्ट्रेटजी आपको डालते रहते हैं और अभी कितना वोलेटाइल है कि आप मेंटेन नहीं कर पाओगे यार। देखो मेरे को भी इतना टाइम नहीं होता कि मैं चीज़ें टाइम टू टाइम अपडेट कर पाऊँ, तो इस वजह से मैं भी अपडेट नहीं कर सक नहीं करता हूँ। अभी पीछे बहुत ही ज़्यादा मोमेंट आया था तो उसमें मैं मानता हूँ कि काफ़ी सडनली 400 पॉइंट तक का मोमेंट आया था। ये रशिया यूक्रेन की वजह से थोड़ी सी दिक्कतें चल रही हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इस वजह से डायरेक्टली शॉर्ट करके मत बैठिए।
क्योंकि कभी भी बाउंस बैक, एक अच्छा बाउंस बैक हमें देखने को मिल सकता है। तो आइए अब कुछ स्टॉक्स देख लेते हैं। जैसे कि सबसे पहले हम H D F C life, ये सारे Nifty 50 के हम स्टॉक देखेंगे। क्यों हमें लग रहा है कि मतलब Nifty एक ऐसे जोन में आ गई है जहाँ से हमें लग रहा है कि नीचे की तरफ ज़्यादा चांसेस हैं, पॉसिबिलिटी जो है वो नीचे की तरफ है। ये, ये जो लाइन है, ये जो लाइन है वॉलेट लाइन आपको दिख रही है, ये 200 ईएमए की लाइन है, जो कि ये आप देखोगे H D F C life 200 EMA को से नीचे ट्रेड कर रहा है और काफी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ से एक पुल बैक देखा, जैसे यहाँ पे एक पुल बैक आया और इसने 20 ईएमए से नीचे। आप देखते होंगे जब हम थोड़ा सा अगर आपको ध्यान हो तो आपने बहुत लोगों की, मेरी नहीं बहुत सारे लोगों की वीडियो देखी होगी जो लोग बताते हैं कि ट्वेंटी ईएमए को सपोर्ट लेता है, या तो जब अप ट्रेंड में होता है कोई स्टॉक तो ट्वेंटी ईएमए को या तो सपोर्ट लेता है या फिफ्टी ईएमए को। ठीक इसी तरीके, इसी तरीके से जब डाउन ट्रेंड में स्टॉक होता है तो वो ऊपर की तरफ ट्वेंटी ईएमए या फिफ्टी ईएमए को जाके वहाँ से दोबारा से जो बाउंस बैक जाता है वहाँ से फिर से नीचे की तरफ वो आता है। ठीक यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे जितनी बार भी आप देखोगे ट्वेंटी ईएमए को, ट्वेंटी ईएमए को, ठीक है, यहाँ पे देखो फिफ्टी ईएमए को, ठीक उसी तरीके से यहाँ पे ट्वेंटी ईएमए को फिर से नीचे सेम। तो ये पैटर्न अभी चलता रहेगा, बहुत दिक्कतें आने वाली है जब तक एक अच्छी न्यूज नहीं आती, इसको ब्रेक करके यहाँ होल्ड नहीं करता है फिर फिफ्टी ईएमए। तो अभी बहुत सारे थ्री या फोर स्टेप्स हैं जो इसको रेजिस्टेंस का काम करेंगे। अब ठीक इसी पर इसी तरीके से H D F C bank को हम देख लेते हैं एक बार। ये देखिए H D F C bank को आप देखोगे, ठीक सेम इसमें भी वही चीज हो रही है H D F C bank में। उसके बाद एक्सिस, ये सारे मैं एक्सिस बैंक, ये मैं सारे आपको Nifty 50 के शेयर ही डिस्कस कर रहा हूं। ये देखिए, तो ठीक इसमें भी वही चीज है। तो सारे 200 ईएमए से नीचे आईसीआईसीआई बैंक ले लो और भी जो भी आप ले लो स्टॉक्स, सारे 200 ईएमए से। और मैं बहुत पहले भी डिस्कस करता हूँ कि जब 200 ईएमए के नीचे स्टॉक कोई भी ट्रेड करता है तो एक तरीके से वो डाउन ट्रेंड में ही हम उसको मानते हैं। तो अभी यहाँ से जो पॉसिबिलिटी है वो थोड़ा है, रिस्क है वहाँ पे। बट अब आप कहोगे सर अभी तो आप कह रहे थे कि आप शॉर्ट मत करो उसको। मैं शॉर्ट इसलिए बता रहा हूँ कि देखो जब शॉर्ट रिकवरी होगी, जब पोजीशन ऊपर से कटेगी तो ऑटोमेटिकली 100, 200, 300 पॉइंट तक खींच के ले गए। बट इसका मतलब हम ये नहीं है, जैसे उस दिन जो रिकवरी थी वो लगभग 200 से 300 पॉइंट थी, 300 पॉइंट थी, बट इसका मतलब ये नहीं कि पॉजिटिव ट्रेंड में हम आ गए, अप ट्रेंड में आ गए। तो वो सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। तो इसलिए थोड़ा सा जो भी ट्रेड लेंगे, अगर जो भी ट्रेड हम लेते हैं, अभी देखिए ट्रेड लेने से तो मैं भी अवॉइड कर रहा हूँ, मैं भी अभी Nifty और उसमें ही ट्रेड कर रहा हूँ, और वो भी हैज पोजीशन हैज करके, क्योंकि अभी नंगी <laughs> पोजीशन बनाना थोड़ा सा ऐसे ही है कि हम केवल कॉल ले लें, पुट ले लें, मैं आपको बता रहा हूँ, किसी को नहीं पता है कि कब मार्केट 200 पॉइंट 300 पॉइंट ऊपर की तरफ दिखा देगी, नीचे की तरफ दिखा देगी। हाँ, और मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं जब भी इसमें इस मार्केट में ट्रेड कर रहा हूँ, मैं सेल करके ट्रेड करता हूँ, कॉल को सेल करता हूँ, पुट को सेल करता हूँ। रीजन बिहाइंड इट कि एक्चुअली क्या है कि आप देखोगे अभी प्रीमियम बहुत हाई है और अच्छा खासा दिन भर में प्रीमियम हमें आ, मतलब 20 से 25 रुपीस तक प्रीमियम ऑलरेडी, अगर मार्केट एक जोन में ट्रेड कर रही है, 100 पॉइंट के जोन में ऊपर नीचे ट्रेड कर रही है, तो शाम तक होते होते ना 20 से 25 पॉइंट आराम से मिल जाते हैं। दोनों तरफ बेच के हम बैठे रहते हैं, ठीक है, तो आराम से इजीली हमें वो मिल जाते हैं। तो अभी जो ट्रेड हमारा चल रहा है वो उसी बेस पे चल रहा है। बाकी अगर आ, किसी चार्ट पे अगर कुछ ऐसा मिलता है कि कोई ब्रेकआउट है, ठीक है, ऊपर की तरफ नीचे की तरफ, ठीक है, किसी एम्मा को वो कर रहा है, तो हम वहां पे थोड़ी क्वांटिटी उस साइड की तरफ ज्यादा कर लेते हैं। तो मेरा मेन कंसर्न ये था, तो इसीलिए अभी थोड़ा सा अभी आप लोग प्रिकॉशन लें और थोड़ा सा बचे रहें इस चीज से, क्योंकि ऐसा नहीं है कि 200-300 पॉइंट चला जाएगा तो हमें फिर बाइंग करने का मौका नहीं मिलेगा। यार बहुत सारे मौके मिलेंगे, ठीक है। हाँ, अगर एक बार Nifty Nifty अगर एक बार इस लेवल को अगर आती है, यहाँ पे ये आप देखोगे ना, इस लेवल पे आती है ना साढ़े पंद्रह हजार, पंद्रह हजार पांच सौ पे, डेफिनेटली मैं कहता हूं यहाँ पे जो मेरा रिकमेंडेशन है या जो आ, मेरी सोच है, मैं यहाँ पे कैसे भी करके यार ऑलरेडी बहुत <laughs> मतलब मैक्सिमम पैसे तो यहाँ लगे हुए हैं, थोड़े बहुत जो बचे हैं वो जरूर मैं यहाँ पे वेट कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं यूज करूंगा। शायद मैं जिनसे ट्रेड कर रहा हूँ, जिन पैसों से, वो पैसे मैं यहाँ पे इन्वेस्ट करने की पूरी की पूरी कोशिश नहीं मैं करूंगा ही यहाँ पे इस लेवल पे, ठीक है। क्योंकि अगर यहाँ से अगर टूटा ना तो इतना वर्थ कंडीशन तो नहीं आना चाहिए। बाकी मार्केट है, कुछ भी हो सकता है, तो आप लोग थोड़ा सा सावधानी से ट्रेड करिए। और हाँ, और जैसे अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे ये एच डी एफ सी है, आर एस I आप देखोगे ना तो ट्वेंटी के पास है, थर्टी के पास है, ट्वेंटी तक का आ सकती है, जैसे ये ट्वेंटी तक आ सकती है, ट्वेंटी फाइव तक आ सकती है, और यहाँ से डेफिनेटली आपको बाउंस बैक मिलेगा। तो इस तरीके से आप ट्रेड ढूंढ सकते हो, या ट्वेंटी एम पे आए यहाँ से आप शॉर्ट कर सकते हो छोटा सा स्टॉप लॉस लेके, जैसे एच डी एफ सी लाइफ में यहाँ पे आराम से यहाँ पे वो करके यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन बन रही थी। आप देखोगे तो ठीक ऐसे ही एस बी आई लाइफ, ऐसा नहीं है टेक्निकल कुछ होता नहीं है, बहुत लोग कहते हैं कुछ नहीं होता है, यहाँ चार्ट बहुत कुछ कहते हैं। आप ये देखो यहाँ पे ये गजब का मोमेंट आया, ठीक है, ओवरसोल्ड था, ये देखो यहां से, और यहां से जब ऊपर की तरफ गया ट्वेंटी एम एग्जैक्टली, ये देखो ये लाइन ट्वेंटी एम की, यहां से आराम से फिर उसी लेवल पे आ गया। तो आपको यही अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, यहाँ पे सेल करना है आपको। अभी जो डाउन ट्रेंड है यहाँ पे सेल करना है। आप देखोगे हर यहाँ पे था, यहाँ पे, यहाँ पे देखोगे यहाँ पे अभी वही चीज चल रहा है। तो इस चीज को आपको फॉलो करना है और इस चीज को समझना है।
और पैनिक नहीं होना है यार, देखो ये सब शॉर्ट टर्म के लिए, बाकी तो इसको अल्टीमेट Nifty को ऊपर की तरफ जाना है। और I hope कि यार यहीं से ऊपर की तरफ चल जाए, चला जाए, जो कि यहाँ पे एक सपोर्ट ले। और ये देखिए बिना वो किए ही एक अच्छा <laughs> ट्रेंड बन गया और यहाँ से बढ़िया एक ब्रेकआउट दे। हम तो यही आशा करते हैं। ऑलरेडी यार सबकी पोर्टफोलियो twenty percent, fifteen percent, twenty five percent down हो चुकी है यार। चाहे जो यार, चाहे जो, चाहे जितना बड़ा इन्वेस्टर हो, ऑलरेडी सबकी पिटी पड़ी है, तो कोई नहीं चाहेगा कि इसी में तो थोड़ा सा टाइम पास करिए और वेट करिए, वेट एंड वॉच, बहुत ही जल्दी सवेरा होगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स ब्रेक के बाद। जय हिंद, जय भारत।